दोस्तों, earthing क्या होती है ये तो आप सब जानते हैं, मगर इसमें solar plant में earthing को किस प्रकार से यूज़ किया जाता है, कैसे कर, किया जाता है earthing को, वो हम आपको आज बताने वाले हैं इस video में। तो ये हमारे video का जो solar plant kaise lagaye जाते हैं इसका पार्ट नंबर टेन है। इसमें हम जानने वाले हैं कि जो earthing होती है solar plant में earthing किस प्रकार से की जाती है और जो earthing है उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जो हमारी सबसे अच्छी earthing मानी जाए। और जो earthing है उसकी अगर एक earthing से लेकर दूसरी earthing फिट जो बनाए जाते हैं उसकी दूरी कितनी होनी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हम इसमें जानने वाले हैं। और जो earthing होती है वो हमारी सेफ्टी के लिए होती है, इसीलिए यहाँ पर जो सारा प्लांट होता है उसमें सभी को अर्थ किया जाता है। सभी प्लांट्स को जो जितने भी स्ट्रक्चर हैं और जो भी कंपोनेंट पैनल्स वगैरह जो भी हैं सभी को अर्थ किया जाता है। तो यही सब हम आपको इस video में दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर earthing की गई है और उसकी जो वैल्यू है वो कितनी रखी गई है। तो चलिए दोस्तों, आज का video शुरू करते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ये हमारा solar plant kaise lagaye जाते हैं इसका पार्ट नंबर टेन है और इसमें हम जानने वाले हैं कि solar plant में earthing किस प्रकार से की जाती है, सारे स्ट्रक्चर को अर्थ क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, तो वो हम आपको दिखाने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सारे जो भी प्लांट में जितने भी स्ट्रक्चर लगे होते हैं उसमें सभी को अर्थ किया जाता है। देखिए इस प्रकार से अर्थ किया जाता है। तो जितने भी स्ट्रक्चर हैं सभी को अर्थ किया गया है। इससे होता क्या है, कोई भी डीसी वायर अगर हमारे स्ट्रक्चर से टच होता है तो वो क्या होता है, वो जो भी करंट होता है, वोल्टेज होता है, वो अर्थ में चला जाता है। तो इसी प्रकार से सारा स्ट्रक्चर है उसको अर्थ करके रखा गया है। इससे हमें सेफ्टी मिलती है। अगर हम कहीं भी जो स्ट्रक्चर है उसको टच करेंगे तो हमें करंट नहीं लगेगा, वो डायरेक्ट जो करंट है वो अर्थ में चला जाएगा। और जहाँ जहाँ पर जो हमारी एक स्ट्रिंग ख़त्म होती है वहाँ पर गैप होता है, तो उस जगह हम इस स्ट्रिप से earthing को एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं। एक स्ट्रक्चर से लेके दूसरे स्ट्रक्चर को कनेक्ट करना पड़ता है। तो हमने यहाँ पर इस देखिए इस प्रकार से कनेक्ट किया है। तो क्योंकि यहाँ पर जो वायर्स हैं हम वहीं स्ट्रक्चर में रखते हैं, तो अगर कोई भी वायर शॉर्ट होता है तो वो जो करंट है वो हमारा ज़मीन में चला जाता है, अर्थ हो जाता है। तो इससे हमें सेफ्टी मिलती है और कोई भी मॉड्यूल जो हमारे कंपोनेंट लगे होते हैं वो ख़राब नहीं होते हैं। तो देखिए जो एसएमबी हैं, जितनी भी एसएमबी लगी हुई हैं उसके लिए भी सेपरेट earthing की गई है अलग से। जो स्ट्रक्चर है वो उसके लिए अलग-अलग जगह-जगह पर earthing की गई है, लेकिन यहाँ पर जो हमारा एसएमबी लगी हुई है उसके लिए एक earthing अलग से की गई है। देखिए यहाँ पर जो पाइप earthing की गई है और यहाँ पर स्ट्रिप निकाल के वहाँ से स्ट्रिप निकाल के यहाँ पर लेके रखा गया है और यहाँ पर जो है earthing को दे दिया है हमने एसएमबी को। तो देखिए इस प्रकार से सभी जगह earthing की गई है और इसमें अगर ये सूख जाता है तो यहाँ पर पानी भी डाला जाता है जिससे जो earthing है वो गीली रहे।
तो देखिए यहाँ पर अगर हम अर्थ के जो वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर जो earthing की वैल्यू है 1.6 ओम है और जो earthing की जो सही वैल्यू होती है वो एक ओम से कम होनी चाहिए, वही अच्छी earthing मानी जाती है। लेकिन यहाँ पर 1.6 है तो ये भी चलेगा। तो ये एक ओम से करीबी है तो ये भी चलेगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पर ये लाइटनिंग अरेस्टर है तो इस प्लांट के लिए तीन लाइटनिंग अरेस्टर लगाए गए हैं जो सारे प्लांट को कवर करते हैं। तो जो लाइटनिंग अरेस्टर होता है उसके लिए दो earthing की गई हैं, दो सेपरेट earthing की गई हैं, क्योंकि ये इस पर ज़्यादा फ़र्क पड़ता है तो इसके लिए हमें दो लाइटनिंग अरेस्टर का यूज़ करना पड़ा है। तो यहाँ पर देखिए एक लाइटनिंग अरेस्टर इस साइड लगाई गई है और दोनों earthing के बीच में जो डिस्टेंस होना चाहिए वो तीन मीटर से ज़्यादा होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। और दूसरी जो earthing है देखिए यहाँ इस साइड की गई है, तो यहाँ पर जो है वो तीन मीटर से ज़्यादा दूरी रखी गई है। तो यहाँ पर जो लाइटनिंग अरेस्टर होता है तो जो भी जो बिजली गिरती है, जब बारिश के टाइम पर जो बिजली गिरती है तो वो उसको सेंस करके अपने जो ज़मीन में भेज देता है, जिससे हमारा जो प्लांट है और जो मॉड्यूल लगे हैं उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है इससे। और इसके बाद देखिए ये है कंट्रोल रूम, और कंट्रोल रूम में भी जो इक्विपमेंट लगे हैं, कंट्रोल पैनल्स लगे हैं, उसके लिए भी सेपरेट earthing की गई है। तो सबसे पहले ये लाइटनिंग अरेस्टर लगा हुआ है, ये लाइटनिंग अरेस्टर हमारे कंट्रोल रूम के ऊपर लगा हुआ है, तो उसके लिए भी यहाँ पर दो earthing की गई है। तो देखिए एक earthing अगर यहाँ पर की गई है तो दूसरी earthing जो है वो तीन मीटर के डिस्टेंस से लेके वहाँ दूसरी जगह की गई है। तो जो जितनी भी जो earthing की जाती हैं उनके बीच में हमें तीन मीटर से ज़्यादा दूरी रखनी पड़ती है। तो देखिए अब जो दूसरी earthing की गई है वो एस टी पैनल के लिए की गई है और इसकी वैल्यू देखिए यहाँ पर पॉइंट टू सेवन और पॉइंट टू नाइन है। तो ये सबसे अच्छी वैल्यू है और इसी प्रकार से जो earthing है उसकी वैल्यू होनी चाहिए। earthing की वैल्यू इतनी कम क्यों रखी जाती है तो इसके लिए हम आपको एक सेपरेट video बना के देंगे, उसमें आपको डिटेल में बताएंगे कि इसकी वैल्यू इतनी कम क्यों रखी जाती है। तो देखिए इसके बाद जो है वो हमारा ट्रांसफार्मर है और ट्रांसफार्मर के लिए भी दो earthing लगाई गई हैं। तो यहाँ पर दो earthing की गई हैं और इसकी वैल्यू भी एक ओम से कम है। पहले की पॉइंट थ्री नाइन ओम है और दूसरे की पॉइंट टू फाइव ओम है। ये अच्छी earthing है और इसकी earthing भी यहाँ पर हमने जो एक दूसरे से जो earthing है उसका डिस्टेंस तीन मीटर से ज़्यादा रखा है, कम नहीं रखा है। इसके बाद अब जो कंट्रोल रूम है उसके दूसरे साइड लगा हुआ है स्कैडा पैनल। तो स्कैडा पैनल के लिए भी दो earthing की गई हैं। तो देखिए इसकी वैल्यू भी एक ओम से कम है, एक की पॉइंट फोर सिक्स है और एक की पॉइंट थ्री एट है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस साइड भी यहाँ पर जो earthing है वो दो earthing की गई हैं इसके लिए, स्कैडा के लिए, और उसकी दूरी भी रखी गई है सेम तीन मीटर से ज़्यादा।
और उसके बाद हमारे जो इन्वर्टर लगे होते हैं, जो पीसीयू लगे होते हैं, तो उसके लिए भी यहाँ पर earthing की गई है, दो earthing इस के लिए भी की गई हैं। तो इसकी वैल्यू भी बहुत अच्छी है, एक ओम से बहुत ही कम है। तो इसी प्रकार से और दूसरा जो एक और पीसीयू लगा हुआ है हमारे कंट्रोल रूम में, तो उसके लिए भी यहाँ पर earthing की गई है, तो हम वो आपको बता देते हैं। तो देखिए इसकी वैल्यू भी एक ओम से बहुत ही कम रखी गई है। तो देखिए यहाँ पर जो earthing है वो इस प्रकार से लगी हुई है, देखिए ये दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर है जो earthing लगी हुई है। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं, सही से निकाल लेते हैं। और जो सभी earthing है वो थोड़ी इतने नीचे हैं, तो मिट्टी धूल की वजह से यहाँ पर वो उससे बंद हो गई हैं। तो देखिए यहाँ पर जो earthing है वो पाइप earthing की गई है। तो एक earthing जो यहाँ पर है और इसके लिए दूसरी earthing इससे भी कनेक्ट की गई है, दोनों आपस में पैरेलल में कनेक्ट की गई हैं। तो इससे जो आगे हमारी एक earthing लगी हुई है वो तीन मीटर की दूरी पर, देखिए यहाँ पर जो गड्ढा है यहाँ पर एक earthing और की गई है। तो ये दोनों आपस में पैरेलली कनेक्ट हैं और ये हमारी पीसीयू नंबर टू में जा रही हैं। तो दोनों देखिए यहाँ पर आपस में कनेक्ट हो रही हैं और यहाँ से जा, जाके ये जो है वो पीसीयू टू में जा रही हैं। तो दोस्तों सभी प्लांट्स में इसी प्रकार से earthing की जाती है, जिससे जो स्ट्रक्चर है अगर कोई भी डीसी वायर्स उससे टच हो जाता है या हम किसी पैनल को टच करते हैं और वो कहीं अर्थ हो जाता है तो उससे हमें करंट नहीं लगता है अगर वो earthing होता है। और earthing की वैल्यू अगर एक ओम से कम है तभी हम उससे सेफ रहते हैं, तभी हम उससे बच सकते हैं। तो इसीलिए इसकी वैल्यू कम रखी जाती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। क्योंकि हम इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस और solar plant के मेंटेनेंस से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की नेक्स्ट video में।